चलो दोस्तों, ये one side cross hair cut है। दोस्तों चलिए हम आप लोगों को ये दिखाने जा रहे हैं, शुरू से लेकर लास्ट तक दोस्तों वीडियो में बने रहिए। आपको ये वीडियो में बहुत कुछ समझ में आ जाएगा, सीखने को आ जाएगा, देख सकते हो। दोस्तों अभी ये दो नंबर का कैप है, देख लीजिए, दिख रहा है इसमें। ये देखिए, आपको नीचे से और ऊपर का जो बीच का है ना, वहाँ से ही आपको ट्रिमर चलाना, नीचे भी नहीं एकदम लेना है और एकदम ऊपर ही नहीं लेना, बीच से ही आपको ये दो नंबर का कैप चलाना है। आपको अलग-अलग टेक्निक से दोस्तों मैं सिखाता हूँ, बताता भी हूँ। आप लोग सपोर्ट करिए दोस्तों मुझे। अगर मेरे चैनल पे नए आते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe करिए, Like करिए, Share करिए, कमेंट करिए दोस्तों। अगर आपका कुछ प्रॉब्लम है तो मैं ज़रूर उसको रिजॉल्व करूँगा, आप लोगों को बताऊँगा कि आप ऐसे करो। दोस्तों थोड़ा प्रॉब्लम हो जाता, हर कमेंट को जवाब नहीं दे सकता हूँ दोस्तों, थोड़ा सा मैं भी काम करता हूँ, फिर उसमें और भी कुछ काम रहता है दोस्तों, ज़रूर जवाब दूंगा, बस आप लोग मेरे वीडियो पे बने रहिए। ये देखिए दोस्तों, अभी एक नंबर का कैप है, नीचे देखो डार्क है बाल, उसको नहीं कट करना है, उसको कभी कट करना है, मैं आप लोगों को बताऊंगा, ये पूरा वीडियो देखते रहिए। जहाँ से मैं कट मार रहा हूँ आपको वैसे ही करना है। देखिए थोड़ा थोड़ा नीचे से एकदम नहीं लेना है, एक नंबर का कैप है ये, ध्यान से देखते रहो, आप लोगों को समझ में आ जाएगा क्या चीज़ है दोस्तों। फिर बोलने से भी और देखने में भी फ़र्क पड़ता है दोस्तों, आप लोग देखते भी रहो और सुनते भी रहो तो इजीली ज़्यादा अच्छे से आप लोगों को समझ में आ जाएगा। ये एक नंबर का कैप है दोस्तों, देखिए कैसा चला रहा हूँ मैं। ये देखिए, ये थोड़ा सा एडजस्ट किया था मैं कैप दोस्तों। देखो कैसे चला रहा हूँ, बस आपको ऐसे ही फॉलो करना है, बस ध्यान से देखते रहो, बस आप लोग को बहुत अच्छे से आ जाएगा हेयर कट करना। ये देखिए अभी मैं फिंगर दिया, पीछे ट्रिमर किया, सेटिंग अभी कर रहा हूँ। देखिए एकदम नीचे से नहीं है, बीच से ही है, क्योंकि हमको फिनिशिंग देना है दोस्तों, तो फिनिशिंग के हिसाब से ही हमको कट मारना है। तो आपको उसके लिए ध्यान देना पड़ेगा सही से कि मैं क्या कर रहा हूँ। और आप लोग तो दोस्तों सीख रहे हैं, मुझे उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे से सीख रहे होंगे और अपने क्लाइंट के ऊपर ट्राई भी कर रहे होंगे, आगे भी आप बहुत अच्छे से कर पाएंगे। ध्यान से देखिए दोस्तों।
दोस्तों यहाँ पे एक नंबर से आप इसको थोड़ा मैच कर दीजिए, देख सकते हो। ये दोस्तों थोड़ा सा यहाँ से आप <clears throat> लाइन मार दीजिए। ये देखिए, आप सीजर से या ट्रिमर से लाइन मार दीजिए। ये भी बहुत इम्पोर्टेंट होता है दोस्तों, लाइन का भी। ये देखिए, जो एक्स्ट्रा बाल होते हैं जो ऊपर सेट नहीं होते उसको आप निकाल सकते हो, रेजर से भी निकाल सकते हो, आप ट्रिमर से भी निकाल सकते हो। जो एक्स्ट्रा ही है दोस्तों वही, और जो ऊपर के बाल हैं जो सेट होते हैं उनको मत निकालिएगा, नहीं तो लुक ख़राब हो जाता है आपके क्लाइंट का। दोस्तों बस आप लोगों को प्यार चाहिए, सपोर्ट चाहिए दोस्तों। अगर आपको कहीं पे भी लगता है कि मैं मेहनत करता हूँ तो ज़रूर मेरा सपोर्ट करिए दोस्तों, अगर लगता है तो। वो तो आपके ऊपर है दोस्तों, आप कुछ भी कर सकते हो। ये देख सकते हो, फिर से एक नंबर कैप है दोस्तों। इसको जब भी हम नीचे से लेके सब उसको जीरो से वो दो नंबर एक नंबर करते हैं, उसके बाद आपको फिनिशिंग के लिए चेक करना है तो एक नंबर से आप उसको इजीली चेक करो, और जहाँ पे आपको लगता है कि वहाँ मारना चाहिए तो उसके हिसाब से ही मारना है ट्रिमर को, तो वो इजीली मैच हो जाता है। जो कहीं पे छोटे बड़े बाल रह जाते हैं वो सेट हो जाते हैं। ये देखिए इजी है दोस्तों, आप, आप लोग बहुत अच्छे से कर पाएंगे। ये देखिए दोस्तों, अभी यहाँ पे आप लाइन मारो, हम दिखा रहे हैं कैसे मार रहे हैं, आप लोग भी अपने क्लाइंट के ऊपर इसको ट्राई कर सकते हो। थोड़ा सा क्लियर लाइन मारना, कितना अच्छे से लाइन मारूंगा आप लोगों को दिखेगा दोस्तों, क्योंकि ज़्यादा ओवर भी अच्छा नहीं होता है। जितना हमारे क्लाइंट के ऊपर क्लाइंट का पर्सनालिटी कैसा है दोस्तों उसके हिसाब से ही करना रहता है लुकिंग, कि उसको सूट हो जाए। देखिए अभी आप यहाँ पे जेल अप्लाई कर दो थोड़ा सा, फिर उसको डार्क कर दो थोड़ा ब्लेड से। देख सकते हो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, और हमारा लाइन कितना स्ट्रेट और क्लियर आया है वो भी आप लोगों को दिख जाएगा। ध्यान से देखिए, ज़रूर दिखेगा। ये देखिए थोड़ा सा वहाँ पे आप सेविंग जेल नहीं तो आप पानी से भी लगा के अच्छे से कर दीजिए कि आपके क्लाइंट को लगे ना। देखिए ध्यान देख के देखिए दोस्तों, बहुत इजी है, आप लोग बहुत अच्छे से कर पाओगे। अभी ये साइड में दोस्तों सेम आपको दो नंबर से ही स्टार्ट करना है। सेम ही है दोस्तों उस साइड का और इस साइड का कुछ डिफरेंस नहीं है, बस एक साइड भी अगर आप अच्छे से देख लेते हैं तो दोस्तों इस दूसरे साइड में भी सेम ही होता है। सिर्फ क्या होता है उधर कट रहता है साइड में, इधर कट नहीं रहता है। बाकी इसको मैच करना है, वो मैच आप देख लो कैसे करना है, क्योंकि ये one side cross haircut है, मतलब जैसे हम ग्रास खड़ा रखते हैं वैसे ही ये भी खड़ा ही रहेगा, लेकिन वन साइड क्रॉस में खड़ा रहेगा बाल। ये देखिए ध्यान दीजिए दोस्तों। अब ये दोस्तों देखिए कैप है एक नंबर का, फिर से ही आपको जैसा उधर का किए थे आपको सेम प्रोसीजर इधर का भी है, सेम करना है। ध्यान दे के करो दोस्तों, बहुत अच्छे से कर पाएंगे। उम्मीद है आप लोग बहुत कुछ सीख गए होंगे, इतने दिन से मेरे चैनल को देख रहे हैं, आप लोग ट्राई भी कर रहे होंगे। दोस्तों ये कुछ चार्जेस नहीं है, फ्री है, आप लोगों को तो फ्री में बता रहा हूँ। बहुत से लोग तो क्या चार्ज करते हैं, आप कहीं पे कोर्स करते हो सीखने जाते हो वहाँ पे चार्ज लगता है, मैं तो आप लोगों को फ्री में भी दिखा रहा हूँ सब। दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे से सीख जाएंगे। देखिए यहाँ से आप कॉम से और ट्रिमर से इसको मैच कर दीजिए, क्योंकि ये क्रॉस वन साइड में ये चीज़ से आपको मैच करना बहुत ज़रूरी है, ऐसा ही करना है मैच आपको, तभी वो क्रॉस में खड़ा हो जाएगा बाल। जब हम सेट करेंगे तो आपको दिखाएंगे, देखिए ऐसे खड़ा होता है ये सेट बाल सेट करने के बाद। ये चीज़ का ध्यान रखिए दोस्तों। फिर से मैंने ट्रिमर नीचे किया, फिंगर रखा, उसके ऊपर नहीं जाना है दोस्तों। इसको सेटिंग करने के बाद एक नंबर के बाद इसको पीछे करिए सेटिंग से, फिर आप इसको मैच कर दीजिए। देखिए बस आप फॉलो करते रहिए मेरा हाथ दोस्तों, आप एकदम अच्छे से एक्सपर्ट हो जाएंगे और आपको कभी कोई फेल नहीं कर सकता है दोस्तों हेयर कट करने में। फिर से ज़ीरो है दोस्तों, अभी इसको ज़ीरो पीछे क-, आगे कर देना है सेटिंग से, नीचे नीचे मार देना है, इजीली हो जाएगा। देखिए देखिए ज़ीरो है ना बस। दोस्तों अभी इधर से फिर पीछे बैक साइड में दो नंबर कैप है, ध्यान से देखिए, आपको वैसा ही करना है दोस्तों। आपको मैं बहुत सारे वीडियो में ऐसा बताया हूँ और वो इजी है दोस्तों। ये देखिए फिर से कैप एक नंबर का है, देखिए कहाँ से मैचिंग कर रहा हूँ वो ध्यान दीजिए। पीछे देखिए दोनों साइड का करके, अब ये बीच का और पीछे का रह गया जो, तो इसको कैसे मैचिंग करना वो चीज़ दिखा रहा हूँ। ये देखिए अभी सेटिंग आगे किया एक नंबर का, ये देखिए ध्यान रखिए बस। ये देखिए सेटिंग किया, अभी आप लोगों तक दिखा रहा हूँ कि देखिए कैसे सेटिंग करना है, क्या करना है, कहाँ से कितना सेक्शन लेना है, तो उसके हिसाब से आप समझ गए होंगे। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। देखिए अभी ध्यान दे के करेंगे तो इजीली हो जाएगा। देखिए ज़ीरो है, आप लोगों को बता दिया हूँ ज़ीरो नीचे मारना होता है। ओके आपको समझ में आ गया, आप लोग कर भी रहे होंगे वैसे ही, बहुत आगे एक्सपर्ट हो जाओगे आप लोग दोस्तों। और मैं कैसा Haircut करता हूँ दोस्तों कमेंट में प्लीज़ ज़रूर बताइएगा मुझे। देखिए दोस्तों अभी ये सब फाइनल हो गया दोस्तों। एक नंबर से देखिए ये कैप एक नंबर का फिर से आपको पूरा चेक करना है, एक साइड से आप चेक कर लो, ऐसे ट्रिमर चलाते जाइए, इससे क्या समझ में आ जाएगा। कहीं का भी बाल छोटा बड़ा रहेगा तो आप लोगों को ये ट्रिमर से सेटिंग समझ में आ जाएगा और सेट भी रहेगा बाल उससे। आपको ज़्यादा ये लगेगा नहीं कि कहीं पे बाल छोटा है कहीं पे बड़ा है। देखिए जहाँ पे कुछ मिस्टेक लगता है तो ये फ़नी का सहारा लेके आप उसको मैच कर दीजिए। ये देखिए ध्यान रखिए, बस ध्यान से ही काम करेंगे तो ज़रूर कर पाएंगे अच्छे से। ये देखिए दोस्तों कितना क्लियर लाइन मैंने मारा है, जो कि मैंने आपको बताया था, यहाँ पे लाइन मार रहा हूँ। देखिए कितना क्लीन है और कैसा लाइन है, देख सकते हो आप। एक आप कोई भी काम करो दोस्तों सफाई से करो तो ज़रूर वो आपके क्लाइंट के ऊपर सूट करेगा और अच्छा भी दिखता है। ये देखिए यहाँ पे दोस्तों आपको फिंगर से थोड़ा-थोड़ा Haircut कर देना है, सेक्शन में मतलब लेके थोड़ा-थोड़ा लाइन से। ये देखिए थोड़ा-थोड़ा ही कट करना है, क्योंकि अगर बड़ा रखेंगे तभी one side cross haircut होता है ये, वो नीचे नहीं रहेगा। ये ग्रास, जैसे हम ग्रास Haircut बोलते हैं तो उसके इसको one side cross haircut बोलते हैं दोस्तों। ये देखिए थोड़ा थोड़ा सब हेयर कट करना है, ध्यान दे के करेंगे तो सब होता है। फिर दोस्तों इसको ब्लो ड्रायर करना है दोस्तों अच्छे से। ये देखिए थोड़ा थोड़ा बाल लेके ही करना है। देखिए कैसे कर रहा हूँ मैं। जितना अच्छे से आप छोटे छोटे बाल थोड़े थोड़े लेके करेंगे उतना अच्छे से हेयर सेट हो जाता है। ध्यान दीजिए बस मैं कैसे कर रहा हूँ, आप वैसे ट्राई करिए, ज़रूर हो जाता है। और आप लोग खुद से भी थोड़ा टैलेंट अपना ये करिए दोस्तों। आप लोग के अंदर भी बहुत कुछ टैलेंट है दोस्तों, आप लोग भी कर सकते हो। सिर्फ क्या है, हम लोग आपको आइडिया दिखा सकते, बता सकते, आपका हाथ पकड़ के नहीं बता सकते दोस्तों, इसलिए आपको खुद अपने हिसाब से टैलेंट अपना यूज करना है। ये देखिए ग्रास है जिसको हम क्रॉस हेयर कट बोलते हैं, one side cross hair cut. हमारा अभी ड्राई वेट कंप्लीट हो गया दोस्तों। आपके पास वैक्स वगैरह जो भी रहेगा उसको लगा दीजिए। अभी देख सकते हो दोस्तों मस्त हो गया है एकदम बेहतरीन हेयर कट हमारे क्लाइंट का। ये देखिए जैसे मैंने आपको बताया था दोस्तों वैसे ही मैंने किया है। One side cross hair cut है, ये देखिए प्रॉपर कितना अच्छा हो गया। देखिए दोस्तों, अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe करिए, Like करिए, Share करिए, कमेंट करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए दोस्तों। कैसा किया मैंने हेयर कट कमेंट में बताइए। Thank you so much.